Hello everyone, welcome again to our YouTube channel NK MATHS. आज से हम SSC CHSL exam 2019 में जो भी maths के क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सॉल्व करने वाले हैं। यानी कि आपको शिफ्ट वाइज अलग अलग डेट पर जो भी क्वेश्चन आए हैं मैथ के पोर्शन में 25 क्वेश्चन आते हैं, आपको पता होगा एक शिफ्ट में 25 क्वेश्चन मैथ के पूछे जाते हैं। तो हम हर एक शिफ्टों के हर एक डेट पर जो भी एग्जाम हुए हैं ssc chsl के हर एक शिफ्ट के टोटल 25 के 25 क्वेश्चन बारी बारी से सॉल्व करने वाले हैं। और मैं कोशिश करूंगा अपने लेवल पर आपको बेस्ट solution प्रदान करने की, तो आप ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप एसएससी के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इवन आप सीजीएल या फिर cpo की तैयारी कर रहे हैं, तो भी आपके लिए chsl के जो पेपर का solution है ये देखना ज़रूरी है और आपको इन सभी क्वेश्चंस को करके जाना चाहिए या अभी प्रैक्टिस में इन सबको इम्प्लीमेंट करना चाहिए। ठीक है, तो इन सभी क्वेश्चंस को ज़रूर से आप पहले कर लें एक बार सॉल्व। अगर आप एसएससी के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इवन मैं तो कहूँगा कि रेलवे ग्रुप डी या एनटीपीसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको ये सारे क्वेश्चन कर लेने चाहिए, क्योंकि वहाँ पर ये क्वेश्चन रिपीट होने के काफ़ी चांसेज हैं। तो आप ज़रूर से इस वीडियो को अंत तक देखिए और आपको हमारा solution पसंद लगे तो ज़रूर से सॉरी पसंद आए तो आप ज़रूर से हमारे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक अच्छा सा कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो हमारा कैसा लगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर मैंने लिख दिया है कि किस डेट और किस शिफ्ट का ये solution है। 12 अक्टूबर का पेपर है और फर्स्ट शिफ्ट का ये solution है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं जल्दी से। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए या फिर किसी भी क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ चाहिए जो हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका solution डाला है मैंने उसका पीडीएफ चाहते हैं तो आप ज़रूर से हमारे telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से जा कर के आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो देखिए भाई, पहला सवाल हमारे पास पूछा है एट कोसेक स्क्वायर थीटा और plus twenty five sine square theta का न्यूनतम मान क्या होगा। देखिए काफ़ी लोग बाद में कमेंट करते हैं कि आप प्योर हिंदी में चलते हैं, तो अभी मैं बाइलिंगुअल चलने की कोशिश कर रहा हूँ। हर एक बात को मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में हर एक टर्म को मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। तो यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा कि अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और हिंदी वाले भाई तो वैसे ही देख रहे होंगे। यहाँ पर एक और बात मैं बता दूँ कि अगर आपका इसी डेट पर और इसी शिफ्ट में पेपर हुआ है तो आप ये मत सोचें कि पहला क्वेश्चन नंबर और पहला क्वेश्चन जो मैं सॉल्व कर रहा हूँ ये आपके पेपर से मिलता जुलता होगा, क्योंकि आपको पता है कि हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन इधर उधर रहते हैं। क्वेश्चन सारे वही होंगे लेकिन क्वेश्चन का जो ऑर्डर होगा फर्स्ट सेकंड थर्ड क्वेश्चन, ऐसे ज़रूरी नहीं है कि आपके क्वेश्चन पेपर से मैच कर जाए। तो क्वेश्चन तो सब वही होगा लेकिन हर एक क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर से मैच कर जाए, यानी कि क्वेश्चन नंबर के साथ, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो आप लास्ट तक अगर पूरे 25 क्वेश्चन देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ सारे सारे क्वेश्चन मैंने वही लिए हैं। ठीक है, एक और बात, जो डीआई आती है डेटा इंटरप्रिटेशन, उसका मैंने अलग से वीडियो बनाने का फैसला किया है। तो इस वीडियो में आपको डीआई का सोल्यूशन नहीं मिलेगा, उसको आपको अलग से देखना पड़ेगा और अलग से वीडियो आएगी जिसमें केवल मैं सारे डीआई एक साथ करा दूंगा। जो भी थर्टी सिक्स सेट्स में पेपर हुए हैं सीएचएसएल के, उनके सारे डीआई मैं अलग करा दूंगा। तो चलिए पहले स्टार्ट कर लेते हैं। और पहला क्वेश्चन में आपको पूछा गया है कि eight cosec square theta plus twenty five sine square theta का मिनिमम वैल्यू क्या होगा, न्यूनतम मान क्या होगा। एक और बात मैं आपको बता दूं कि आप अभी कॉपी पेन लेकर के बैठिए और पहले ट्राई कीजिए खुद से सॉल्व करने का, उसके बाद आप सोल्यूशन देखिए, फिर आपको पता चलेगा कि आप कितने तैयार हैं, अभी कितनी तैयारी आपकी हुई है। तो पहले क्वेश्चन में आपसे मिनिमम वैल्यू पूछा है, आपने ये बिल्कुल पढ़ा होगा कि ऐसे कंडीशन में जब भी इस फॉर्म में क्वेश्चन रहता है तो जो मिनिमम वैल्यू होती है, मिनिमम वैल्यू ये होती है, एक मिनट मैं यहीं से लिख देता हूँ, न्यूनतम वैल्यू जो होती है ये होती है टू और रूट अंडर ए बी, जिसमें ए और बी का मतलब क्या है, ए का मतलब है कोफिशिएंट दोनों का। अब ए बी में किसी को भी किसी का कोफिशिएंट आप ले सकते हैं, यानी कि गुणांक। जैसे पहला यहाँ पर गुणांक आठ है तो मैं ए को आठ ले लेता हूँ और गुणा में बी को क्या ले लूँगा, दूसरा गुणांक है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव। अब ये कितना बनेगा, आप बोलें कि टू और पच्चीस अठे होता है दो सौ, और दो सौ का वर्गमूल होता है दस रूट दो, और दस को दो से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी रूट टू, यानी कि ऑप्शन डी जो है वो सही उत्तर है। मैंने आपको ये बता दिया। आप देखिए, अगर आप कॉपी पेन लेकर के लिखे होंगे तो इस बात को जरूर लिखिएगा कि इस फॉर्म में अगर कभी भी क्वेश्चन आपको मिले तो जो उसका मिनिमम वैल्यू होता है वो होता है two root under A B. अब देखिए, पहले ही क्वेश्चन देख करके आप यहाँ से फरार मत होइए, आपको लास्ट तक देखना है मेरे दोस्त। अगर आपको जॉब चाहिए और आप चाहते हैं अच्छा मार्क्स लाना गणित में, खास करके मैथ में, तो आप सारा सोल्यूशन पहले मेरा देखिए, मैं किस तरह से सॉल्व करता हूँ। आपको देखने के बाद ये यकीन होगा। और शुरू में एक दो क्वेश्चन देखने से आप तय मत कीजिए कि वीडियो कैसा है, और आप डिसलाइक करके या ऐसे ही फरार मत होइए यहाँ से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और लास्ट तक जरूर देखिएगा आप। देखिए सेकंड क्वेश्चन है अपने पास सिंप्लीफिकेशन की, आपको ये सिंप्लीफाई करके बताना है कि इसकी वैल्यू कितनी आएगी। तो ऐसे कंडीशन में आपने बोडमास का रूल पढ़ा होगा, पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, तो हम इस ब्रैकेट में पहले बात कर लेते हैं कितना होगा। तो आप बोलेंगे तैंतीस में से सात या इक्कीस, ट्वेंटी वन हम माइनस करेंगे तो कितना जाएगा, थर्टी थ्री में से ट्वेंटी वन माइनस होके अपने पास यहाँ पर बच जाएगा वन टू, यानी कि ट्वेल्व, और ये हो जाएगा आठ को नौ से आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो सेवेंटी टू, इसको ऐड करना होगा तो ये आ जाएगा अपने पास एटी फोर, और बाहर यहाँ पर एटी नाइन था तो एटी नाइन माइनस एटी फोर आ गया फाइव, यानी कि यहाँ तक ये जो पूरी वैल्यू है इस पूरी की वैल्यू कितनी आ गई फाइव। तो हमें जो निकालनी थी हम लिख लेते हैं माइनस का फिफ्टीन और प्लस नाइन्टी और डिवाइडेड बाई फाइव, तो इसको हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा अट्ठारह पच्चीस नब्बे, और पंद्रह में से अठारह माइनस करेंगे तो प्लस का थ्री आपका बचेगा और थ्री अपने आंसर होगा। ऑप्शन सेकंड जो है ये करेक्ट आंसर है। अब आगे बढ़ते हैं और अगले सवाल पर आते हैं।
देखिए एक सवाल हमारे पास ये है कि आपको दिया गया है कि x minus two y equal to three है, x y equal to five है, तो एक्स स्क्वायर माइनस का फोर वाई स्क्वायर बताना है। देखिए मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ मेरे दोस्त, अगर इसको आप बेसिक से करने जाइएगा तो डेफिनेटली आपको टाइम लग जाएगा, क्योंकि ये जो बात दिया है ये कोई फॉर्मूला नहीं है, इसको आपको दो पार्ट में पहले तोड़ना पड़ेगा। A square minus b square में आप तोड़ोगे तो एक्स प्लस टू वाई आएगा, फिर एक्स माइनस टू वाई आएगा, ठीक है, इतना आएगा। अब यहाँ से आप ये भी एक बात देख सकते हैं कि एक्स माइनस टू वाई का वैल्यू हमें दिया है सवाल में थ्री। अब आप देख रहे हैं कि अगर एक्स माइनस टू वाई की वैल्यू थ्री है और यहाँ पर अभी कुछ और पार्ट रख के मल्टीप्लाई करना है, तो आप कहें कि तीन से अगर हम गुना कर रहे हैं तो आंसर तीन से कटने वाला होगा और तीन का मल्टीपल जो है वो ऑप्शन ए है, तो ऑप्शन ए सही हो गया। एक तरीका तो ये है। देखिए मैं बेसिक से नहीं बता रहा हूँ, ये बेसिक तरीका नहीं है, ये है ऑप्शन के थ्रू जाना। और आपको पता होगा मैं बार बार बोलता हूँ कि हम ऑप्शन के दीवाने हैं, तो ऑप्शन के थ्रू हम चलने की कोशिश करते हैं बार बार। तो मैंने बोला कि जो हमसे पूछा गया है पहले उसको ही तोड़ लेते हैं। तो ये a square minus b square के फॉर्म में है, मैंने इसको लिख दिया a plus b into a minus b, और जो एक्स माइनस का टू वाई है यहाँ पे आप देख रहे हैं ये वाली जो वैल्यू है ये सवाल में थ्री के बराबर दे रखी है। अगर ये थ्री है तो जो ओवरऑल प्रोडक्ट बनेगा वो थ्री का मल्टीपल बनेगा, तीन से कटने वाला आंसर आएगा और तीन से कटने वाला ऑप्शन में एक ही है। अब रह गया बात कि अगर आपको यकीन नहीं तो एक और तरीका मैं आपको समझा देता हूँ जिसको वैल्यू पुटिंग के नाम से जानते हैं, यानी कि एक्स और वाई की वैल्यू अपने मन से कुछ इसमें पुट करना जिससे कि ये इक्वेशन वेरीफाई हो जाए। और अगर इक्वेशन को वेरीफाई कर देता है एक्स और वाई की वैल्यू तो वही हम इसमें रख करके निकाल लेते हैं। तो देखिए जब प्रोडक्ट आपको दिया है, जैसे यहाँ पर एक्स वाई दिया है फाइव, अब एक्स वाई फाइव देने का मतलब कि एक्स और वाई का दो वैल्यू आपको लेना है जो कि फाइव बन जाए गुना करके। तो आप बोलें कि फाइव को तोड़ेंगे तो पाँच और एक ही हो सकता है, दो चीज़ जिनको गुना करेंगे तो पाँच एक बनेगा, पाँच एकम पाँच आ जाएगा, फाइव को वन से मल्टीप्लाई करके फाइव आ जाता है और यही एक इसका प्रोडक्ट बन सकता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि यहाँ से अगर मैं एक्स को फाइव मान लूँ और वाई को अगर मैं वन मान लूँ तो क्या फाइव और वन यहाँ पे भी वेरीफाई हो रहा है? तो आप बोलें कि पाँच एक्स की वैल्यू और वाई को दो रख देंगे तो तीन आ जाएगा यहाँ पर, यानी कि वेरीफाई हो जा रहा है। तो आप समझ गए कि एक्स की वैल्यू पाँच ही है, वाई की वैल्यू एक ही है, तो यहाँ पे आप रख दो। एक्स की वैल्यू पाँच रखेंगे तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस और माइनस में चार, वाई की वैल्यू तो वन ही है, पच्चीस में से चार जाएगा तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी वन। ये अपना pure answer option A is the correct answer. Video अच्छा लग रहा है तो ज़रूर से कमेंट करके मुझे बताएं और लाइक करें। आगे बढ़ते हैं अब। देखें भाई अगले सवाल में आपसे पूछा गया है यहाँ पर कि पंद्रह आदमी किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं, यानी कि फिफ्टीन मेन है वो टेन डेज में किसी वर्क को कंप्लीट कर सकते हैं, तो ट्वेंटी मेन उस वर्क को कितने दिन में कंप्लीट कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं दोस्त कि यहाँ पर देखिए आदमी, चलो छोड़ो आदमी और औरत वाला बात ही हटा दो, आपने M one D one H one equal to M two D two H two पढ़ा होगा, आप वही कर लीजिए। फिफ्टीन आदमी दस दिन में काम कर सकते हैं और वही बीस आदमी कितने दिन लगाएंगे, तो यहाँ से आप बोलें कि ये जीरो से जीरो जाएगा और एक्स बराबर कितना आ जाएगा पंद्रह बटा दो का मतलब साढ़े सात, seven point five is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अब।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अपने पास आ गया सिक्स। तो देखिए हिंदी वाले लोग तो मेरे दोस्त आप हिंदी में पढ़ ही लीजिए, सवाल यहाँ पर मौजूद है। जो लोग इंग्लिश के हैं या फिर जिन्हें हिंदी थोड़ी कम आती है, मैं उन्हें इंग्लिश में बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए आपको ये बोला गया है कि यहाँ पर शैक्षणिक सत्र 2018 से 19 के लिए कविता को उसके स्कूल में उपस्थिति थी 216 डेज का, यानी कि स्कूल में उसके जो नंबर ऑफ डेज थे, कितने दिन वो प्रेजेंट हुई है वो आपको दिया हुआ है 216 डेज। और आपको ये बोला गया है कि उसकी उपस्थिति की गणना करने पर यह देखा गया कि उसकी उपस्थिति 90% थी, यानी कि कुल मिलाकर आपसे ये बोला गया है कि जो उसका अटेंडेंस है स्कूल में, जितने दिन वह पढ़ने गई है वो नंबर ऑफ डेज है 216, लेकिन परसेंटेज में वो है 90%। ठीक है, 216 जो है वो है आपको नंबर ऑफ डेज दिया गया है, लेकिन परसेंटेज में वो ओवरऑल जितना दिन स्कूल जाना था उसका 90% गई है। तो आपको बताना है कि कुल कितने दिन स्कूल जाना था, कुल दिवसों की संख्या बतानी है। तो इजी सवाल है, हम ये कह सकते हैं कि 90% जो दे रखा है इसका मतलब सवाल में बोला है 216 डेज, और हमसे ओवरऑल टोटल डेज पूछ रहा है, टोटल का मतलब 100% की वैल्यू पूछ रहा है। तो आप बोलेंगे कि देखो 9 को हम 216 कैसे बना सकते हैं, तो आप बोलेंगे दोस्त 9 दूना अट्ठारह और नौ चौके छत्तीस, चौबीस से गुना करके, तो इसको भी हम 24 से गुना कर देते हैं तो ये आ जाएगा 24। और देखो इसमें एक जीरो कम हो गया है तो इसमें भी एक जीरो कम हो जाएगा और एक जीरो आ जाएगा 240। ठीक है, तो 240 अपना आंसर होगा। आप चाहो तो इसको काट करके भी ये बना सकते हो, 9 को इससे काटोगे तो 24, इसको 100 बनाने के लिए एक जीरो लगेगा तो उधर 24 पर भी एक जीरो लग जाएगा, 240। कुछ नहीं आया तो मैं एक बार वापस बता देता हूँ, 90% की वैल्यू हमारे पास थी 216, तो 9 से मैंने काट दिया तो 10% की वैल्यू आ गई, 9 से कट की ये 24, और हमसे सवाल में ओवरऑल 100% की वैल्यू पूछी थी, तो इधर एक जीरो बढ़ गया तो इधर भी एक जीरो आप चिपका लो तो ये हो जाएगा 240, यानी कि option D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अब। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको ये दिया हुआ है कि cos theta plus sine theta upon cos theta minus sine theta equal to eight है, तो कॉट थीटा की वैल्यू बता दो। आपने दोस्त कभी कंपोनेंडो एंड डेविडेंडो का नाम सुना होगा, जिसको शॉर्ट में हम सी एन डी बोलते हैं। और ये होता क्या है कि अगर A plus B by A minus B equal to आपको सी बाई डी दिया है, तो हम यहाँ से इसको एक बार जोड़ते हैं, एक बार घटाते हैं, और ऐसे केस में ये ए बाई बी आ जाता है। और राइट साइड भी आप जोड़िएगा घटाइएगा तो सी प्लस डी एक बार लिखिएगा और सी माइनस डी, यानी कि नीचे वाले को ऊपर में एक बार जोड़िए और एक बार घटा कर लिख दीजिए, जोड़ने वाला ऊपर लिख दीजिए, घटाने वाला नीचे लिख दीजिए, या दोनों तरफ आप पलट भी सकते हैं। तो यही काम हम यहाँ पे डायरेक्ट करने वाले हैं। देखिए इसको मैं लिख सकता हूँ कि ऊपर कॉस थीटा है तो ये कॉस थीटा और नीचे साइन थीटा है तो साइन थीटा। ए के जगह पर कॉस है, बी के जगह पर साइन है, या चाहो तो आप एक बार जोड़ लो एक बार घटा लो। जोड़ोगे तो ऊपर टू कॉस थीटा आएगा, घटाओगे तो नीचे टू साइन थीटा आएगा। और दूसरी तरफ आठ बटा एक मान लो तो आठ और एक जोड़ोगे तो ऊपर नौ और आठ में से एक घटाओगे तो नीचे सात, ये दो से दो कट जाएगा। और कॉस बटा साइन कितना होता है हमारा कॉट थीटा, ये आ गया नाइन बाई सेवन, और हमसे सवाल में कॉट ही पूछा है तो वो नाइन बाई सेवन आ गया। Option A is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं अब, और आशा है कि आप समझ पाए होंगे मैंने क्या बताया था। कंपोनेंडो डिविडेंडो याद रखना, मैंने तरीका भी बता दिया है उसका।
आठ नंबर सवाल में आपको दोस्त दिया गया है कि तिरसठ सौ रुपये को यानी कि six three double zero rupees को एक्स वाई जेड के बीच में इस प्रकार डिवाइड किया गया है कि X ratio Y seven is to five है, वाई रेशियो जेड जो है वो है फोर इस टू थ्री। तो आपको बताना है कि वाई का कितना हिस्सा हुआ, यानी कि वाई को कितने रुपए मिलेंगे। तो यहाँ पर आप रेशियो ले लीजिए, एक ही बार कंबाइंड रेशियो लेना पड़ेगा, आपको पता है एक्स वाई और वाई जेड का, ठीक है। तो कंबाइंड रेशियो हम कैसे निकालते हैं, अगर आपको X ratio Y ratio Z एक ही बार लिखना है तो वाई देखो यहाँ पर भी है और वाई इसमें भी, वाई दोनों में अगर कॉमन है तो वाई का जो रेशियो में वैल्यू है वो सेम होना चाहिए। तो आप बोलें कि वाई की रेशियो में वैल्यू यहाँ पर तो पाँच है और इसमें वाई की रेशियो में वैल्यू क्या है, फोर है। तो यहाँ पर फोर है और पिछले वाले में पाँच है, तो हमें दोनों को इक्वल करने के लिए देखो पाँच और चार का एलसीएम बीस होता है, तो हम इसको क्या करते हैं, पहले वाले को गुणा कर देते हैं फोर से और दूसरे वाले को गुणा कर लेते हैं फाइव से। अब फोर से गुणा करोगे तो ये सात चौक अट्ठाईस बन जाएगा और प्लस पाँच चौक बीस बन जाएगा, यानी कि एक्स वाई तो हमने लिख लिया और दूसरे में से हमें केवल जेड लिखना है क्योंकि हमने वाई तो लिख ही दिया है, तो दूसरे वाले में पाँच से गुना करना है तो पाँच दिया ये पंद्रह हो गया। अब यहाँ से आप ये भी कह सकते हैं कि y का मान हमें सवाल में पूछा है तो y का मतलब 20 का मल्टीपल आंसर होगा, तो दो दो जीरो ये आप भगा देते हैं तो 20 का मल्टीपल केवल ऑप्शन बी बचता है, तो ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर है। या फिर अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, इनको ऐड करना पड़ेगा कि टोटल वैल्यू आप जोड़ेंगे ये तो 63 आ जाएगा और सवाल में टोटल धनराशि कितनी दी है, सिक्सटी थ्री हंड्रेड, यानी कि दो जीरो एक्स्ट्रा चिपका हुआ है यहाँ पर और हमें y की मतलब 20 का वैल्यू बताना था और दो जीरो यहाँ एक्स्ट्रा है तो इसमें भी दो जीरो एक्स्ट्रा लगाएंगे तो 2000 अपना आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अब। अब देखिए भाई अगले सवाल में आपको बोला गया है कि बिंदु M 15 सेंटीमीटर परित्रिज्या, जिसको हम सरकम रेडियस बोलते हैं, इंग्लिश वाले लोग यहाँ पे लिखा हुआ है ऑलरेडी, परित्रिज्या का मतलब सरकम रेडियस, ठीक है। पॉइंट एम है जो कि 15 सेंटीमीटर सरकम रेडियस वाले किसी ट्रायंगल ए बी सी के परिवृत्त यानी कि सरकम सर्कल, ठीक है, का परिकेंद्र है। परिकेंद्र का मतलब सरकम सेंटर है, ठीक है, परिकेंद्र का मतलब सरकम सेंटर है। मान ले कि बी सी आपको 24 सेंटीमीटर, एम एल बी सी पर लंब है ये दिया हुआ है, तो आपको लेंथ ऑफ एम एल बताना है कि एम एल की लेंथ कितनी होगी, लंबाई कितनी होगी। तो हम यहाँ पर सबसे पहले देखिए परित्रिज्या का मतलब क्या होता है, परित्रिज्या सरकम रेडियस का मतलब होता है एक ट्राइएंगल खींचिए और इसका सरकम सर्कल खींचिए, यानी कि इसके बाहर बाहर एक वृत्त खींचिए, परिवृत्त सरकम सर्कल, ठीक है। और इसका जो रेडियस होगा, ये जो आर आप बोल रहे हैं यही होगा परित्रिज्या यानी कि सरकम रेडियस, और इसका जो सेंटर होगा, इस सर्कल का सेंटर, वो सरकम सेंटर यानी कि परिकेंद्र होता है। तो इस चित्र को मैं थोड़ा बड़ा बनाता हूँ, आपको मैंने चित्र इसलिए बताया कि सरकम सेंटर क्या होता है, सरकम रेडियस क्या होता है, परिवृत्त क्या होता है, परिकेंद्र परित्रिज्या क्या होता है। देखिए परि का मतलब होता है बाहर, सरकम का मतलब आउटर एरिया हो गया, ठीक है, बाहर बाहर से बाहरी घेरा।
तो यहाँ पर जिसको पेरीफेरी भी बोलते हैं इंग्लिश में, तो ये आप ध्यान रखिएगा, परिधि या फिर परि, इसका मतलब बाहरी घेरा हुआ। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं दोस्त कि पहले तो चित्र बना लेते हैं, परित्रिज्या और परिवृत्त की बात की जा रही है तो एक त्रिभुज है यानी कि ट्राइंगल ए बी सी, उसका परिवृत्त खींचना है आपको, यानी कि सरकम से सरकम सर्कल खींचना है। तो हम यहाँ पे पहले एक त्रिभुज ही बना लेते हैं, लेट से ये वो त्रिभुज है, इस त्रिभुज का हम नाम रख देते हैं ए बी और सी। अब इसके चारों तरफ एक सर्कल है तो मैंने एक सर्कल बना दिया इसके चारों तरफ। अब आप बोलेंगे कि इसमें ये कह रहा है कि इसका सरकम रेडियस है 15 सेंटीमीटर, यानी कि अगर ये सरकम सेंटर है तो यहाँ से आप इसको मिला देते हैं अगर, तो ये सारे सरकम रेडियस हो गए, ये भी 15 हो गया। और एक मिनट देखिए मैं इससे लिख देता हूँ, ये भी आपके पास 15 हो गया, ये भी 15 हो गया और ये वाला भी क्या हो गया, 15 हो गया। अब आपको ये बोला गया है कि ऐसे कंडीशन में 15 तो हो गया आपका सरकम रेडियस। अब आपको एक और बात दे दिया है सवाल में, और वो क्या दिया है कि मान लें बी सी चौबीस है, यानी कि ये लेंथ आपको 24 दे दी, ठीक है। और आपसे ये कह रहा है कि एम एल जो है वो बी सी पर लंब है, यानी कि एम क्या है भाई, एम सेंटर था, ये एम है, एम एल यानी कि इसको अगर हम मिला देते हैं, ये एल है, एक मिनट देखिए ये अगर नीचे एल है तो एम एल लंब हो गया। अब बोलेंगे कि अगर एम एल लंब है तो आपको पता है कि अगर केंद्र से किसी भी जीवा पर हम लंब डालते हैं, केंद्र का मतलब सेंटर से अगर किसी हम कॉर्ड पे परपेंडिकुलर डालते हैं तो वह कॉर्ड को क्या करता है, समद्विभाजित करता है, ठीक है, यानी कि बाइसेक्ट कर देता है, दो बराबर भागों में बांट देता है। तो हम बोलें कि ऐसे कंडीशन में अगर पूरा बीसी का मान 24 था तो आधा आधा ये बंट जाएगा, यानी कि इधर भी 12 हो जाएगा और इधर भी 12 हो जाएगा। और हमसे एम एल की वैल्यू ये वाली पूछ रही, तो एम एल हम कैसे निकाल सकते हैं। देखिए अब ये जो त्रिभुज बन रहा है ये वाला, ये कौन सा त्रिभुज है, ये राइट एंगल ट्राइंगल है, यानी कि समकोण त्रिभुज है, जिसमें आपको हाइपोटेनस कर्ण दे रखा है 15 और एक साइड 12 दे रखा है और तीसरा साइड हमसे पूछ रहा है एम एल। तो ये भी आपको पता है कि 3 4 5 का ये ट्रिपलेट पे सेट हो जा रहा है। देखो ये 5 का 3 गुना है, ये 4 का 3 गुना है, तो अगला 3 का 3 गुना आएगा और 3 का 3 गुना कितना आ जाएगा, 9। तो 9 इस सवाल का आंसर है, 9 is the correct answer. Triplet आपको पता होगा 3 4 5 बनता है समकोण त्रिभुज में, तो 5 का ये 3 गुना है, 3 टाइम्स 4 का 3 टाइम्स, तो 3 का 3 टाइम्स 9 आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं अब। देखिए दोस्त अगले सवाल में आपको क्या बोला गया है, अगले सवाल में आपको बोला गया है कि 10% साधारण ब्याज की दर से कितने साल में पैंतीस सौ रुपये की धनराशि पैंतालीस सौ हो जाएगी। यानी कि आपको ये बोला गया है कि ten percent rate of interest है एसआई के लिए, सिंपल इंटरेस्ट के लिए, और आपको बताना है कि कितना टाइम लगेगा, यानी कि आपको नम ईयर्स बताना है कितने ईयर्स लगेंगे। थर्टी फाइव थाउजेंड आपको प्रिंसिपल दे रखा है और ये हो कितना जाना है, अमाउंट बन जाना है आपका फोर फाइव डबल जीरो, यानी कि मिश्रधन हो जाना है पैंतालीस सौ रुपये। तो अगर अमाउंट पैंतालीस सौ चाहिए तो आप ये बोलेंगे कि यहाँ से ब्याज कितने का चाहिए, यानी कि इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, कितने की वृद्धि हो रही है, तो आप बोलेंगे दोस्त की एक हज़ार की वृद्धि हो जा रही है। और कितने से ये वृद्धि हो रही है तो आप बोलेंगे पैंतीस सौ से, और गुणा में क्या करते हैं हम सौ, और रेट ऑफ इंटरेस्ट से आपको डिवाइड करना होता है तो ये टेन नीचे आ जाएगा आर इज इक्वल टू। आप फार्मूला भी इसको समझ सकते हैं कि ये फार्मूला ही आपको लगेगा कि एस आई गुना में हंड्रेड और नीचे आप लिखते हैं पी गुना में आर, ये टी हमें निकालना था, यहाँ पर टी लिखना चाहिए हमें, ठीक है, तो ये टी निकालना था तो यहाँ पे टी रहेगा। तो वही बात आप समझ सकते हैं, कुछ ऐसा ही बात है यहाँ पर भी। तो आप बोले कि ये दो जीरो से दो जीरो कट गया, एक जीरो से ये कट गया और ये सात पच्चे पैंतीस और ये बीस पच्चे सौ, तो ये बीस बटे सात का मतलब हो गया सात दूना चौदह और छः बीस बटे सात, यानी कि two is to six by seven years. तो ऑप्शन बी क्या हो गया, अपना सही उत्तर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्त ग्यारह नंबर सवाल में, इस सवाल को करने से पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा दूं कि अगर कोई सर्कल है और दो उसके कॉर्ड्स ऐसे कट जाते हैं, कॉर्ड का मतलब दो जीवाएं उसके ऐसे कट करती हैं, और अगर ये एक्स है, ये वाई है और ये ए है, ये बी है, तो ए और बी का गुना और एक्स और वाई का गुना बराबर होता है हमेशा, ये ध्यान रखिएगा। यानी कि आप ए गुना बी कहोगे और एक्स इंटू वाई कहोगे तो ये दोनों क्या हो जाएगा, सेम होगा, ठीक है। एक्स और वाई का प्रोडक्ट और ए और बी का प्रोडक्ट ऑलवेज क्या होता है, सेम होता है। तो इसके हिसाब से आप यहाँ पर ये बात कह सकते हो। देखो मैंने जो अभी लिखा था वो आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं। देखिए नौ चौके अगर ये छत्तीस बन रहा है तो ये को भी छत्तीस बनना चाहिए, तो यहाँ छः लिखेंगे तभी ये छः छः का छत्तीस होगा, तो सिक्स अपना सही उत्तर हो गया। मैं डायरेक्ट आपको करना बता रहा हूँ दोस्त, मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर बात क्या है। वैसे क्लियरिटी थोड़ी नहीं है तो आप थोड़ा अच्छे क्वालिटी पे वीडियो को चलाइएगा तब आपको मज़ा आएगा देखने में। देखिए मैंने बोला कि नाइन और फोर का जो प्रोडक्ट आएगा वही इस इन दोनों का भी आएगा, तो नौ चौके छत्तीस बन रहा है, अब ये छः है तो यहाँ भी छः रखेंगे तो भी ये भी छत्तीस बनेगा, तो छत्तीस अपना आंसर होगा। अब देखिए एक ये सवाल आपके पास दिया गया है कि कॉट ए की वैल्यू अगर के है तो साइन ए की वैल्यू क्या है, जहाँ ए क्या है, न्यून कोण है। तो आप चाहें तो यहाँ पर डायरेक्ट ये वैल्यू लिख सकते हैं कि कॉट ए का मतलब क्या हुआ, साइन बाई कॉस हुआ, सॉरी कॉस बाई साइन हुआ, और वहाँ से आप मान निकाल करके और किसी तरह से निकाल लो। या मैं कहूँगा कि अगर ए को आपको बोला है कि ये न्यून कोण है, न्यून कोण मतलब एक्यूट एंगल, ठीक है, एक्यूट एंगल, तो ये एक्यूट एंगल की बात की गई है। तो मैं यहाँ पर ये बोल रहा हूँ कि अगर ए न्यून कोण है तो डायरेक्ट मैं ए की जगह पर कोई एंगल रख लेता हूँ, पुट कर लेता हूँ, तो एक्यूट एंगल 90 से कम होता है, 90 से कम को हम न्यून कोण कहते हैं, तो कोई भी यहाँ पर आप मान ले सकते हैं। तो मैंने बोला कि ए इज इक्वल टू मैं थर्टी डिग्री ले लेता हूँ, और अगर आप बोलेंगे कि ए अगर थर्टी डिग्री मैंने ले लिया तो कॉट ए का मतलब कॉट थर्टी डिग्री हो जाएगा, जो कि के के बराबर सवाल में दिया है, और के का मान यहाँ से कितना आ जाएगा, कॉट थर्टी का मतलब होता है रूट थ्री, तो के का मान रूट थ्री आ गया, और साइन ए का मान कितना आ जाएगा, आपने बोला कि ए को अगर हम थर्टी लिए हैं तो साइन ए की वैल्यू यानी कि साइन थर्टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्त, वन बाई टू आ जाएगी, यानी कि हमारा आंसर वन बाई टू आना चाहिए इसके अकॉर्डिंग। और के का मान हमने रूट थ्री लिया है, तो ऑप्शन में आप देखो किस ऑप्शन में रूट थ्री के के जगह पर रखने से वैल्यू वन बाई टू बन जाएगी। तो आप बोलें कि पहले में नीचे रूट थ्री रखेंगे तो ये तो वन बाई रूट थ्री आ जाएगा, और तीसरा भी वन बाई रूट थ्री आ जाएगा उसी के अकॉर्डिंग। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचा, तो मैं सेकंड वाले को चेक करके दिखा देता हूँ। ऊपर के स्क्वायर है यानी रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और नीचे है वन प्लस के स्क्वायर, तो के स्क्वायर की जगह पर तो तीन आ जाएगा, तो तीन और एक चार का वर्गमूल दो, ये तीन बटा दो आ गया, तो ये भी नहीं है, तो चौथा अपना आंसर हो गया। अदरवाइज आप चेक भी कर सकते हैं। नीचे वाला तो दो ही आ गया था, अभी हमने निकाला था, तो नीचे दो आएगा इसमें और ऊपर वन, तो ये अपना आंसर है। आगे बढ़ते हैं अब अगले सवाल में देखिए आपको बोला गया है किसी आयत का विकर्ण पंद्रह है और लंबाई इसका कितना है बारह है, तो आयत का क्षेत्रफल बताइए। देखिए आयत का अगर विकर्ण ये आपको दिया हुआ है पंद्रह और ये लंबाई दिया है बारह, तो आपको ये चौड़ाई बताना पड़ेगा पहले, तभी तो लंबाई गुना चौड़ाई आप निकालोगे। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि नहीं मत बताओ, चलो बारह अगर आ रहा है तो बारह से कटने वाला अपना आंसर होगा, इतना हम जानते हैं, क्योंकि हमें लंबाई गुना चौड़ाई निकालना है, तो लंबाई बारह है, चौड़ाई अभी कुछ निकाल के आएगा, लेकिन बारह से कटने वाला आंसर होगा, तो वो ऑप्शन बी है जो कि बारह से कट रहा है, बारह नवा एक सौ आठ, ये कट जाएगा, तो बारह अपना सही उत्तर है। विकर्ण मैं इंग्लिश वालों को बता दूं, डायगोनल आपको फिफ्टीन दे रखा है, डायगोनल एक रेक्टेंगल है जिसका डायगोनल फिफ्टीन है और उसकी लेंथ है ट्वेल्व, तो आपको उसका एरिया बताना है। और मैंने दोस्त ये बोला कि जो एरिया होता है वो होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो लेंथ है यहाँ पर ट्वेल्व, ब्रेड्थ का पता नहीं है कि क्या होगा, लेकिन मैं इतना कह सकता हूँ कि जो आंसर आएगा वो ट्वेल्व का मल्टीपल होगा, और ऑप्शन में ट्वेल्व का मल्टीपल क्या है, ऑप्शन सेकंड है केवल, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि एक सौ आठ अपना आंसर हो गया। या फिर आप बनाना चाहते हैं तो तरीका समझ लीजिए, ये है अपना रेक्टेंगल और इस रेक्टेंगल में ये है डायगोनल जिसकी वैल्यू फिफ्टीन दे रखी है और ये लेंथ है जो कि ट्वेल्व दे रखी है। अब देखो ये क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल बनता है, ये नाइन्टी डिग्री का एंगल है, तो आप बोलेंगे समकोण त्रिभुज में फिर से ट्रिपलेट वाली बात आ जाती है, एक बारह है एक पंद्रह है, तो अगला क्या होगा, देखो ये चार का तीन गुना है, ये पाँच का तीन गुना है, तो अगला तीन का तीन गुना आएगा यानी कि नाइन आएगा अगला, तो ये नाइन हो गया। और अगर लेंथ ट्वेल्व है और ब्रेड्थ नाइन है तो क्षेत्रफल होता है एरिया लंबाई गुना चौड़ाई एल इंटू बी, तो बारह नवा एक सौ आठ यानी कि बी अपना आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पर अगले सवाल में आपको बोला गया है भाई कि मोटरसाइकिल की जो कीमत है वो सत्तर हज़ार में बेचने पर पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ है, अगर तीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना हो तो किस मूल्य पर बेचना चाहिए। देखिए मैं इसको बाइलिंगुअल बताने की कोशिश करता हूँ, यानी कि इंग्लिश में बता देता हूँ इस बात को कि एक बाइक है जिसको आपको सेवेंटी थाउजेंड में बेचा गया है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का लाभ हुआ है, अगर आपको थर्टी परसेंट का लाभ चाहिए तो उसका वैल्यू कितना होना चाहिए, उसको किस कीमत पर बेचनी चाहिए, प्राइस क्या आनी चाहिए। ठीक है, तो हम यहाँ से डायरेक्ट ये बात कह सकते हैं कि अगर पच्चीस परसेंट का लाभ दिया है यानी कि जो सेलिंग प्राइस होगा वो कितना होगा, one two five percent. Hundred में हम टू फाइव जोड़ लेंगे ट्वेंटी फाइव, क्योंकि ये क्या है प्रॉफिट परसेंटेज है, तो एक सौ पच्चीस परसेंट की वैल्यू आपको दे रखी है कितनी, सत्तर हज़ार, और हमसे थर्टी परसेंट का प्रॉफिट चाहता है यानी कि वन थर्टी की वैल्यू पूछ रहा है। ठीक है, हंड्रेड परसेंट तो अपना सीपी है, क्रैमुल है, और उसमें अगर हम थर्टी परसेंट ऐड कर लेंगे अपना लाभ तो वन हंड्रेड एंड थर्टी परसेंट की वैल्यू पूछ रहा है। तो आप यहाँ से काट भी सकते हैं या ये तेरह का मल्टीपल आएगा यहाँ पर भी ढूंढ सकते हैं, लेकिन तेरह का मल्टीपल ढूंढना थोड़ा बड़ा बात है, तो हम यूनिट डिजिट पे काम कर लेंगे। देखो ये डबल जीरो डबल जीरो तो सब में है, तो इसको भूल जाओ आप।
अगर यूनिट डिजिट का कॉन्सेप्ट लगाना है तो इन दो दो जीरो को अगर मैं हटा देता हूँ, फिर मैं यहाँ पर लास्ट डिजिट चेक कर लूँगा, तो आप बोलेंगे कि देखो 125 को यहाँ तीन जीरो से अगर काटता हूँ, 125 से तीन जीरो को मैं एक था एक हज़ार मान लेता हूँ, यानी कि वन थाउजेंड, तो एक सौ पच्चीस अठे एक हज़ार होता है। तो आप बोलें कि ये सात अठे छप्पन आ गया, यानी कि एक की वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ पर ये बात समझिए, वन यूनिट की वैल्यू आ गई फिफ्टी सिक्स और जीरो, तो हमसे एक सौ तीस की वैल्यू पूछ रही है, तो मैं थ्री को और सिक्स को गुना करूंगा तो एट आ जाएगा, तीन छः अठारह, लास्ट में एट आएगा, और लास्ट में एट आने का मतलब ऑप्शन सी सही उत्तर है। आप जीरो भी चेक कर सकते हैं, एक जीरो यहाँ का, एक जीरो यहाँ का, तो एट हंड्रेड लास्ट में आएगा, ऑप्शन सी सही है। ठीक है, बाकी आप पूरा मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, देखो 130 को अगर आप 560 से गुना करोगे तो आपका पूरा आंसर आ जाएगा, लेकिन मैंने केवल लास्ट डिजिट चेक कर लिया कि एट और डबल जीरो किस में है, ऑप्शन सी में है। और मैंने कैसे चेक किया, देखो मैंने ये बोला कि अगर 125 की वैल्यू आपको सेवन और चार जीरो दिया हुआ है, तो यहाँ से अगर 125 से इसको काटोगे तीन जीरो को तो ये कटेगा आठ बार में, और आठ सत्ते छप्पन यानी कि 560 एक यूनिट की वैल्यू है, और हमसे 130 की वैल्यू पूछी थी, तो मैंने यहाँ से बोला कि जीरो को जीरो से गुना करके तो जीरो ही आएगा, डबल जीरो दो जीरो है तो, और तीन को छः से करेंगे तो तीन छक अट्ठारह, एट और जीरो दो आएगा, यानी कि ऑप्शन सी सही है। अब आगे बढ़ते हैं, देखें दोस्त अगले सवाल में आपको क्या बोला गया है। अगले सवाल में आपको ये बोल दिया गया कि यहाँ पर एक मिनट, yes, A plus B plus C की वैल्यू टू है, one by A one by B और वन बाई सी का जो सम है ये है जीरो, ए सी जो है ये फोर बाई बी है, आपको A cube plus B cube plus C cube twenty eight दे रखी है, तो A square plus B square plus C square की वैल्यू बतानी है। कोई बात नहीं, देखिए यहाँ से हम ये बात कह सकते हैं कि सबसे पहले तो आप ये समझ लो, एक बात कंठस्थ कर लो कि ये जब भी दिया गया हो मेरे दोस्त one by B plus one by C plus one by C, तो इसका मतलब ये होता है कि A B plus B C और प्लस का सी ए ये किसके बराबर है, जीरो के। ठीक है, इसी को आप सब में ए बी सी से भाग कर दोगे तो इतना आ जाएगा one by A plus one by B plus one by C, या इसको एलसीएम ला के भी ये प्रूफ कर सकते हो कि इतना होता है। अब ये वैल्यू अगर हमें पता है और ये निकालनी है तो हम क्यूब वाला फार्मूला लगा देते हैं। आपको ये पता होगा A cube plus B cube plus C cube, इसकी वैल्यू कितनी होती है, तो आप बोलेंगे A plus B plus C होती है, और अंदर होता है आपका A square plus B square और प्लस का सी स्क्वायर और माइनस का थ्री और के, जहाँ पर मैं के की या एक काम करूँ मैं फॉर्मूला को ऐसे लिख देता हूँ, अंदर A square plus B square C square आता है और वो हमसे पूछ ही रहा है तो उसके जगह पर मैं के लिख देता हूँ, और माइनस का होता है A B minus B C minus C A, जो कि हमारे पास जीरो आया है तो मैं यहाँ पे जीरो लिख देता हूँ। ठीक है, फॉर्मूला आपको पता होगा A cube plus B cube, एक मिनट यार गलती ही लिख लिया मैंने, मैं फिर से बता देता हूँ, फॉर्मूला मैंने मिस्टेक कर दिया था, थ्री ए बी सी छोड़ दिया था, कोई बात नहीं। यहाँ से देखो मैं एक बात ये कह सकता हूँ कि A B plus B C और प्लस का सी ए कितना हो गया, ये हो गया जीरो। और यहाँ से एक और बात कह सकता हूँ कि बी को मैं लेफ्ट साइड में लाऊं तो ए बी सी कितना हो जाएगा फोर। ठीक है, ए बी सी तो पूरा फोर होगा। अब हम ये फॉर्मूला अप्लाई करते हैं इसका A cube plus B cube plus C cube का, तो आप बोलेंगे कि वो फॉर्मूला होता है A cube plus B cube plus C cube और माइनस का थ्री ए बी सी ये बराबर होता है A plus B plus C और अंदर होता है A square plus B square plus C square, यानी कि जो पूछा है तो उसके बदले में मैं के स्क्वायर लिख देता हूँ और माइनस का A B minus B C minus C A होता है जो कि जीरो दिया है तो यहाँ पे मैं जीरो भर देता हूँ। अब आप बोलेंगे कि A cube plus B cube plus C cube की तो वैल्यू सवाल में अट्ठाईस दे रखी है, ट्वेंटी एट माइनस का थ्री और ए बी सी की वैल्यू यहाँ पे कितना आया था फोर, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ए बी सी की वैल्यू फोर है तो इंटू में मैं फोर रख देता हूँ और A plus B plus C की वैल्यू सवाल में टू दे रखा है तो टू के स्क्वायर ये आ गया। अब यहाँ से आप बोलेंगे कि अट्ठाईस में से चार तिया बारह जाएगा तो ये कितना बचेगा दोस्त, सिक्सटीन बचेगा और सिक्सटीन इज इक्वल टू, एक मिनट, सिक्सटीन आ जाएगा तो ये तो के स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी ना। अच्छा अच्छा के स्क्वायर नहीं, ये के था ना, केवल केवल के माना था हमने इसको, एक मिनट यार, यहाँ पर स्क्वायर नहीं आएगा, ये केवल के है, ठीक है, और माइनस का जीरो, तो मैंने बोल दिया कि इसकी वैल्यू सवाल में अट्ठाईस थी, माइनस ए बी सी की वैल्यू अगर चार है तो थ्री ए बी सी की वैल्यू बारह हो जाएगी, चार तिया बारह, और ये ए बी सी तो टू दे रखा है और के तो ये घटेगा तो कितना आ जाएगा sixteen is equal to two के, तो यहाँ से आप ये कह सकते हैं कि के इज इक्वल टू एट हो गया, यानी कि ऑप्शन ए अपना सही उत्तर है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे सवाल में आपसे पूछा है कि निम्नलिखित में से ग्यारह से कौन टोटली विभाज्य हो जाएगा, यानी कि कट जाएगा। आपको बताना है कि ग्यारह से कौन सा डिविजिबल है इनमें से, which of the following is divisible by eleven, ये आपको बताना है। तो इलेवन का डिविजिबिलिटी रूल आपको पता होगा कि विभाज्यता का नियम क्या होता है। ग्यारह का हम जोड़ जोड़ कर चेक करते हैं तो अल्टरनेट हम जोड़ लेते हैं। जैसे आप बोलें कि आठ नौ सत्रह है, सत्रह और आठ कितना है, तो सत्रह और आठ पच्चीस है, और पच्चीस में से सात और एक आठ घटाएंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, कितना भी मिले लेकिन इलेवन के मल्टीपल में नहीं आ रहा है तो हम हटा देते हैं। यहाँ पर हो गया एक और सात आठ, आठ और एक नौ, और नौ में से अगर हम छः और एक सात घटाते हैं तो ये टू आएगा, जो कि इलेवन का मल्टीपल या जीरो नहीं आ रहा है। ये ओवरऑल घटा करके कितना आना चाहिए, इलेवन का मल्टीपल या जीरो आना चाहिए, ग्यारह से कटना चाहिए या जीरो आ जाना चाहिए। यहाँ पर चेक करो तो एक और छः, एक एक छोड़ करके आपको जोड़ना है, तो एक और छः सात हो गया, और फिर सात और सात चौदह हो गया, तो चौदह और इसमें से घटाएंगे अगला एक एक जो छोड़े हैं वो, तो एक और पाँच कितना हो गया, छः और छः और एक सात हो गया, चौदह में से सात जाएगा सात, यानी कि ये भी ग्यारह का से कट नहीं रहा है तो ये भी आंसर नहीं होगा, तो डी हमारा बच गया और डी अपना उत्तर है, चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अगले सवाल में आपको बोला गया है कि कॉस एक्स माइनस वाई की वैल्यू है और साइन एक्स प्लस वाई की वैल्यू है, और आपको बताना है कि एक्स की वैल्यू अगर जीरो और नाइन्टी के बीच में लाई करती है तो एक्स की वैल्यू क्या होगी। देखिए यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि कॉस में जो root three by two value होता है ये कॉस सिक्सटी डिग्री का, सॉरी कॉस थर्टी डिग्री का होता है। तो अगर कॉस थर्टी डिग्री के बराबर ये कॉस एक्स माइनस वाई है तो कॉस कॉस तो हट जाएगा, तो हम ये कह सकते हैं कि एक्स माइनस वाई कितना आ गया भाई, एक्स माइनस वाई अपना आ गया थर्टी डिग्री। और साइन में अगर आप देखते हैं तो साइन में वन बाई टू भी थर्टी डिग्री का ही बराबर होता है, साइन थर्टी डिग्री का मान वन बाई टू होता है। तो अगर साइन साइन हटा देते हैं तो एक्स प्लस वाई भी किसके बराबर आ जाएगा, थर्टी के। अब देखिए ये देख के मैं इजीली कह सकता हूँ कि अगर एक्स में से वाई घटाने पर भी तीस आ रहा है और वाई जोड़ने पर भी तीस आ रहा है, इसका मतलब वाई जीरो है, सीधा बात है, और एक्स क्या है, तीस है। ठीक है, देखो किसी भी चीज़ में एक ही नंबर जोड़ने और घटाने पर वो सेम ही रह रहा है। देखो एक्स में वाई को जोड़ दो या घटा दो, फर्क नहीं पड़ रहा है, वो तीस ही रह रहा है। इसका मतलब वाई जीरो है, जीरो को ही जोड़ने या घटाने पर फर्क नहीं पड़ता है, और वाई अगर जीरो है तो एक्स तीस हो गया। या फिर आप इक्वेशन को सॉल्व कर लो, दोनों को जोड़कर आधा कर दो तो भी एक्स का मान तीस आ जाएगा और ऑप्शन डी अपना सही उत्तर हो गया। आगे बढ़ते हैं अब। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एवरेज का सवाल है, आपको बोला है ट्वेंटी वन में कि पच्चीस व्यक्तियों के समूह में यानी कि ट्वेंटी फाइव पीपल्स हैं टोटल पीपल, एस नहीं लगता है, और आपको ये बोला गया है कि उनके ग्रुप में जो एवरेज एज है वो है ट्वेंटी एट ईयर्स और ट्वेंटी फाइव ईयर्स के पाँच नए पीपल इसमें शामिल हो जाते हैं और इनके आ जाने से क्या होता है, अब पूछ रहा है कि नई एवरेज क्या होगी, यानी कि सभी व्यक्तियों का अब एवरेज क्या है औसत। तो आपको पता है कि देखिए पहले से एवरेज तो अट्ठाईस है, लेकिन जो नए लोग आ रहे हैं ये पच्चीस एवरेज इनका है, यानी कि ये पच्चीस पच्चीस वर्ष के आ रहे हैं। अब ये अगर अट्ठाईस वर्ष वाले ही होते तो एवरेज पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, लेकिन ये पच्चीस वर्ष वाले हैं, यानी कि अट्ठाईस से ये तीन तीन वर्ष कम लेकर के आ रहे हैं। और तीन तीन वर्ष कितने लोग कम ला रहे हैं, तो आप बोलें कि पाँच लोग कम आ रहे हैं, यानी कि ओवरऑल फिफ्टीन की कमी हो रही है। अब ये फिफ्टीन की कमी सब में बराबर बराबर बटेगी, तो टोटल कितने लोग हैं, तो आप बोलें कि पहले पच्चीस लोग थे, पाँच लोग और आ गए, यानी कि तीस लोगों में ये बराबर बराबर घट जाएगी। तो पंद्रह दूना तीस, ये माइनस में वन बाई टू आ रहा है, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव माइनस में आ रहा है, यानी कि ओवरऑल एवरेज क्या होगी, जीरो पॉइंट फाइव कम हो जाएगी। तो पहले से एवरेज अट्ठाईस था, इसको अगर आप जीरो पॉइंट फाइव कम करेंगे तो ये साढ़े सत्ताईस आ जाएगा, seven twenty seven point five. Option C जो है ये सही उत्तर है, यानी कि ऑप्शन थ्री। आगे बढ़ते हैं अब। देखिए दोस्त अगले सवाल में आपको बोल रहा है कि एक बाइक का सूची मूल्य, सूची मूल्य का मतलब एमपी, ठीक है, एमपी का मतलब मार्क प्राइस, सीपी से यानी कि क्रय मूल्य से कॉस्ट प्राइस से फिफ्टीन परसेंट अधिक है, यानी कि मोर है। आपसे ये बोल रहा है कि ट्वेंटी परसेंट का अगर डिस्काउंट पर उसको बेचा जाए तो डीलर को कितना प्रॉफिट या लॉस होगा, ये परसेंटेज में आपको काउंट करना है। तो आपको पता है कि देखो क्रय मूल्य से ही अधिक करना है, तो आप डायरेक्ट यहाँ पर ये फॉर्मूला ही बैठा सकते हो कि चलो पंद्रह परसेंट बढ़ गया तो प्लस का फिफ्टीन हमने ले लिया और ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट है तो माइनस का ट्वेंटी और प्लस माइनस क्या हो गया, माइनस और पंद्रह दूना तीस यानी कि तीन सौ बटा का सौ। ये आपने पढ़ा होगा ए प्लस बी और माइनस का ए बी बाई हंड्रेड, ये प्लस माइनस में प्लस माइनस में और ये भी प्लस माइनस में होता है। तो यही वाला तरीका मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लगा दिया, या फिर आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करके भी निकाल सकते हैं। ये कट गया तो आप देखेंगे बीस और तीन तेईस है, तो पंद्रह में से आपको ट्वेंटी थ्री माइनस करना है। ये कितना बना दोस्त, फिफ्टीन माइनस का ट्वेंटी थ्री, तो ये कितना आ जाएगा एट, वो भी माइनस में, माइनस में एट आने का मतलब आठ प्रतिशत की हानि यानी कि loss. Option three is the correct answer.
देखिए दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि ट्राई एंगल एक्स वाई जेड है, एल और एम जो हैं ये क्रमशः भुजाओं यानी कि साइड एक्स वाई और वाई जेड के मिड पॉइंट्स हैं। आपको एक रेखाखंड दिया गया है यानी कि लाइन सेगमेंट दिया गया है, आर एक रेखाखंड एल एम पर इस प्रकार स्थित है कि L R ratio R M जो है ये वन इस टू टू है और एल आर जो है वो थ्री सेंटीमीटर है, तो वाई जेड का वैल्यू क्या होगा। तो मैं यहाँ पे एक बात कर, करता हूँ कि चित्र पहले बना देता हूँ और आपको समझा देता हूँ कि क्या बात बोला गया है। तो आप बोलें कि एक ट्राई एंगल दे दिया है आपको, कौन सा, एक्स वाई जेड, तो ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, ये जेड हो गया। अब आपसे ये कह रहा है कि इसमें एक्स वाई और एक्स जेड के जो मिड पॉइंट्स हैं वो एल और एम है, तो एक्स वाई का मिड पॉइंट मैंने ले लिया एल, ये एल हो गया, और इसका मिड पॉइंट क्या हो गया एम, और इसको मैंने मिला दिया। अब ये कह रहा है कि आर जो पॉइंट है वो एल एम लाइन पर स्थित है और इस तरह से स्थित है कि L R ratio R M जो है वन इस टू टू है, तो मैंने इस पर एक आर रख दिया कोई पॉइंट, ठीक है, ये आर हो गया, और एक मिनट यार, ये बन गया आर। अब ये वन है, एल आर वन है, तो आर एम कितना है, टू है, रेशियो में ये दिया हुआ है यहाँ पर, और एल आर की वैल्यू थ्री है। देखिए पहला बात तो मैं ये कहूँगा कि हमसे पूछ रहा है वाई जेड ये वाला, और ये अगर मिड पॉइंट है, एल और एम मिड पॉइंट है, तो ऐसे केस में आपको पता होगा कि एल एम का डबल होता है वाई जेड, ठीक है। एल एम का क्या होता है, एल एम वाले का डबल होता है कौन, वाई जेड, नीचे वाला बेस, यानी कि छोटे त्रिभुज का जो बेस होता है उसका डबल होता है बड़े वाले त्रिभुज का बेस, हर एक साइड ही डबल होता है, इवन बेस का क्या मैं कहूँ, हर एक साइड ही डबल होता है, क्योंकि ये यहाँ पर सिमिलरिटी से ये चीज़ बनता है कि अगर ये मिड पॉइंट है एल और एम, तो मिड पॉइंट थ्योरम भी आप समझ सकते हैं यहाँ पर कि अगर ये वन है तो ये पूरा टू है, इधर भी ये वन है तो ये पूरा टू है, मिड पॉइंट का मतलब यही, तो ये वाला भी जो लाइन है ये इसका आधा होगा, यानी कि वाई जेड उसका डबल होता है। तो आप यहाँ से पहला बात तो दिमाग ये चला लो ऑप्शन के दीवाने होने के कारण कि ये अगर दो और एक तीन है तो तीन का डबल ये छः है, और अगर रेशियो में ये छः है तो आंसर छः का मल्टीपल होगा, और छः का मल्टीपल यहाँ पर एटीन है तो एटीन सही हो गया। अब अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप बोलेंगे दोस्त कि इस एक की वैल्यू, सवाल में एल आर की वैल्यू तीन दे रखी है, यानी कि एल आर की वैल्यू रेशियो में कितनी है, एक यूनिट। यहाँ पे आप समझिए, आप बोलें कि एल आर की वैल्यू रेशियो में कितनी यूनिट है, एक यूनिट है, जिसकी वैल्यू तीन दे रखी है। अगर एक की वैल्यू तीन है तो हमें छः की वैल्यू बतानी है, तो ये छः तिया अट्ठारह हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन फोर क्या है, सही उत्तर है। अब आगे बढ़ते हैं अगले सवाल में। देखिए दोस्त, यहाँ पर आपको बोला गया है कि ऋचा ए से बी की यात्रा करती है, यानी कि ए टू बी विजिट करती है ऋचा 15 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और बी से सी की यात्रा वो करती है 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, सी से डी की यात्रा करती है वह 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। तो आपको डिस्टेंस इक्वल दिया गया है कि A B B C C D तीनों इक्वल डिस्टेंस है, तो इसकी एवरेज स्पीड बता दो। आपको एक बात पता होगा, देखिए कुछ लोग फार्मूला भी आपको समझाएंगे, आप फार्मूला रटे भी होंगे, जैसे डबल के केस में two x y by x plus y चलता है, ये दो वाले में तो ठीक है, लेकिन तीन वाले केस में थोड़ा फार्मूला बड़ा बन जाता है। तो आपको मैं तरीका बताता हूँ कि आपने ये बात कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो आप समझ लीजिए कि अगर डिस्टेंस सेम होता है या फिर कांस्टेंट होता है, डिस्टेंस यानी कि दूरी समान होता है तीनों बार, तो हम ये कहते हैं कि जो चाल का अनुपात आएगा, स्पीड का जो रेशियो आएगा, ये टाइम का अपोजिट होता है या इसका उल्टा होता है टाइम का रेशियो, ठीक है। इसका मतलब क्या है मैं यहाँ पे समझाता हूँ। देखिए अगर मैं स्पीड का रेशियो लिखता हूँ यानी कि चाल का अनुपात लिखता हूँ तो आप बोलेंगे पहली बार चाल तो पंद्रह था, दूसरी बार चाल बीस हो गया और तीसरी बार चाल कितना था तीस। तो यहाँ पर टाइम का रेशियो इनका अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ये भी आप चाहें तो इधर उल्टा कर सकते हैं, ये बीस हो जाएगा, ये पंद्रह हो जाएगा, तो ये तीन पचे पंद्रह और ये चार पचे बीस। यहाँ से आप ये कहेंगे कि ये अगर बीस या साठ बन रहा है, ये साठ बन रहा है, तो ये भी साठ बनना चाहिए, तो यहाँ पे आप दो लगा लेंगे, ठीक है। लेकिन ये बात आप डायरेक्ट कर सकते हैं, इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप बस ये समझ लो कि हमने ये फिफ्टीन, ट्वेंटी और थर्टी लिख दिया और इन तीनों का एलसीएम कितना आएगा पंद्रह, बीस, तीस का, तो आप बोलेंगे साठ आएगा। तो साठ बना लो, देखो यहाँ दो लिखेंगे, सॉरी चार लिखेंगे तो पंद्रह चौके साठ हो जाएगा, यहाँ तीन लिखेंगे तो बीस या साठ हो जाएगा और यहाँ दो लिखेंगे तो तीस दूना साठ हो जाएगा। अब आप बोलें कि हमें एवरेज स्पीड बताना है, कैसे निकलेगा वो बताइए सर। तो हम बोलें कि देखो भाई एवरेज स्पीड अगर निकालना है तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है total distance upon total time, यानी कि कुल दूरी बटा कुल समय। तो कुल दूरी हम कैसे निकाल सकते हैं, आपको पता है कि दूरी हम कैसे लिखते हैं मेरे दोस्त, दूरी लिखते हैं चाल गुना समय। चाल अगर पंद्रह था तो समय कितना लगा था चार, यानी कि पंद्रह चौका साठ यहाँ पर दूरी है, और अगर तीनों दूरी बराबर है तो तीनों साठ साठ ही आएगा, आप देख लो साठ साठ बनेगा मल्टीप्लाई करके। तो एक दूरी अगर साठ हो गई तो तीन दूरी साठ गुना में तीन लिख देते हैं, टोटल डिस्टेंस हो गया। और नीचे टोटल टाइम लिखना है तो टाइम है चार तीन सात और दो नौ, तो नौ से आप डिवाइड कर लो तो ये तीन तिया नौ और तीन से बीस तिया साठ, तो बीस किलोमीटर पर आवर का अपना एवरेज स्पीड आ गया। तो twenty is the correct answer. अब आगे बढ़ते हैं और ये आ गया हमारा लास्ट सवाल आज की वीडियो का, पच्चीसवां सवाल। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ पहले क्या करना है। देखिए सवाल में बीसी एक जीवा है, यानी कि कॉट दे रखा है आपको बीसी, और ये बोला गया है दोस्त कि तथा सीडी बिंदु सी से खींची जाने वाली एक स्पर्श रेखा है, यानी कि टेंजेंट है। सीडी क्या है यहाँ पर, सीडी यहाँ पर दिया गया है चित्र में, ये सीडी एक टेंजेंट दिया गया है और ए भी जो दिया गया है ये आपको एक कॉट दिया गया है, बीसी भी कॉट दिया गया है और ये भी सारे के सारे ये कॉट ही हैं, ये आप भी जानते हैं, बताने की जरूरत नहीं है। आपको ए ओ सी एंगल दिया है 118 डिग्री, तो आपको ए सी डी बताना है, यानी कि ये एंगल कितना आएगा। तो ज़रा गौर फरमाइएगा, मैं बड़ा करके समझा देता हूँ, भले ही चित्र थोड़ा धुंधला दिख रहा है लेकिन समझ लीजिए। आपको पहले ये एक बार ये थ्योरम आपने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो पढ़ लीजिए कि अगर ऐसा केस कभी भी बनता है कि अंदर एक त्रिभुज बन गया, देखिए मैं सही से बना देता हूँ, ये एक सर्कल है और बाहर ये एक टेंजेंट है और ऐसा अगर ट्राई एंगल कभी भी बनता है तो ये अगर एंगल थीटा होता है तो ये एंगल भी कितना हो जाता है थीटा, और वैसे ही ये एंगल फाई है अगर तो ये एंगल भी कितना होता है फाई, ये आपने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। तो इसी कॉन्सेप्ट पर ये सवाल बनेगा कि ये जो भी एंगल आएगा ये इस एंगल के बराबर आएगा, हम ये कह सकते हैं। और ये एंगल देखने आपने पढ़ा होगा कि केंद्र पर जो कोण बनता है उसका आधा होता है परिधि पर कोण, और अगर केंद्र पर 118 डिग्री है तो परिधि पर उसका आधा होगा, यानी कि सरकमफ्रेंस पर उसका हाफ होगा। सेंटर पर जो भी एंगल होगा सरकमफ्रेंस पर उसका हाफ बनता है, तो 118 का आधा हो गया 59, और अगर ये 59 है तो ये एंगल भी कितना होगा 59 होगा इस थ्योरम से। तो इस सवाल का आंसर क्या आ गया हमारे पास 59, यानी कि उनसठ डिग्री इस सवाल का उत्तर है। आप ऑप्शन में देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन सी क्या है इस सवाल का सही उत्तर है 59 degree is the correct answer. तो इसी के साथ हम वीडियो को समाप्त करते हैं, और वीडियो समाप्त करने से पहले आपसे ज़रूर जानना चाहूँगा कि आपकी क्या राय है, आपको वीडियो कैसा लगा हमारा और कितने आप एक्साइटेड हैं कि CHSL का सोल्यूशन टाइम से चल जाए। और CGL वाले बिल्कुल भी परेशान ना हो, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन डाला जा सके, जल्दी से जल्दी हर एक चैप्टर का सोल्यूशन मैं डाल दूँ, ठीक है। और फिलहाल आपको मैं ये कह सकता हूँ कि आ, कल सुबह आने से पहले आपको पूरा CGL का सोल्यूशन मिल जाएगा। एल्जेब्रा पूरी मैं ख़त्म कर दूंगा, 53 क्वेश्चन बच गए हैं और उनको मैं कल के डेट में ही ख़त्म करने वाला हूं। एक ही साथ दोनों वीडियो मिल जाएगी आपको बैक टू बैक, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें और जो पहले से पढ़ें उसका रिवाइज करते रहें, ठीक है। ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और CHSL वाले या cpo वाले जो भी लोग हैं या CGL प्री वाले जो 2020 में देना चाहते हैं वो इस वीडियो को ज़रूर से देखें और प्रैक्टिस करें। Thank you for watching the video. Comment ज़रूर करना।